हेलो माय डियर फ्रेंड्स क्या आपने कभी टू मिनट रूल के बारे में सुना है? तो चलिए, आज हम लोग टू मिनट रूल के बारे में जानते हैं। उससे पहले शुरुआत करते हैं एक माइंड ब्लोइंग स्टोरी से। बहुत पुराने ज़माने की बात है। एक बार एक टीचर अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को लेकर के, अपने बहुत सारे शिष्यों को लेकर के जंगल में घूमने के लिए चले जाते हैं। तो जो वो लोग जब जंगल में खूब अंदर चले जाते हैं तो वो जो गुरुजी होते हैं, वो अपने एक स्टूडेंट से बोलते हैं कि बेटा, तुम्हारे पास जो एक पौधा है, उसको उखाड़ो। तो वो शिष्य जाता है और उस पौधे को उखाड़ लेता है। फिर टीचर बोलते हैं कि बेटा, अब उससे जो बड़ा पौधा है, उसको उखाड़ो। तो स्टूडेंट वो शिष्य फिर से उस पौधे को उखाड़ लेता है। और उसके बगल में एक पेड़ होता है, छोटा सा पेड़ होता है। तो टीचर बोलते हैं कि बेटा, आप उस पेड़ को उखाड़ो। तो स्टूडेंट थोड़ा सा ज़ोर लगाता है, ताकत लगाता है, थोड़ा मेहनत करता है, मशक्क़त करता है और वो उस पेड़ को भी उखाड़ लेता है। उस पेड़ को उखाड़ने के बाद टीचर बोलता है कि बेटा, अब वो बड़ा सा जो नीम का पेड़ दिख रहा है, अब उसको उखाड़ो। तो स्टूडेंट बोलता है, माफ़ कीजिए गुरुजी, लेकिन मैं उस पेड़ को नहीं उखाड़ पाऊँगा, वो तो बहुत बड़ा है और उसके जड़ काफ़ी नीचे तक फैले हुए हैं, मैं उसको कैसे कैसे उखाड़ सकता हूँ? तो गुरुजी बोलते हैं और टीचर बोलते हैं कि बेटा, तुमने अभी हमारी आदतों के बारे में सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिया है और सबसे बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन दिया है। हमारी आदतें जितनी पुरानी होती है, जितनी बड़ी होती है, उसको उखाड़ना, उसको रिप्लेस करना, उसके जगह नया आदत डालना उतना ही मुश्किल हो जाता है। और कुछ आदतें इतनी पुरानी हो जाती है और इतनी बड़ी हो जाती है कि हम लोग उसको रिप्लेस करने से हम लोग उस आदत की जगह दूसरे आदत डालने में भी कतराते हैं। जैसे कि तुम इस पेड़ को उखाड़ने में कतरा रहे हो। हमारी आदतें इतनी इंपॉर्टेंट होती हैं और इतनी पावरफुल होती हैं। तो टू मिनट रूल के बारे में मैंने एटॉमिक हैबिट्स के ऑथर जेम्स क्लियर से सीखा। टू मिनट रूल बेसिकली ये कहता है कि आपको जब भी अगर कोई नया हैबिट डालना है, नया हैबिट इम्प्लीमेंट करना है, नई आदत डालना है, तो आपको बस उसको दो मिनट के लिए करना है, सिर्फ दो मिनट के लिए करना है। जैसे आपको अगर बुक रीडिंग की आदत डालनी है, किताबें पढ़ने की आदत डालनी है, तो आपको बस दो मिनट के लिए किताब पढ़ना है। अगर आपको लिखने की आदत डालनी है तो सिर्फ आपको दो मिनट के लिए लिखना है। अगर आपको वॉकिंग की आदत डालनी है, पैदल चलने की आदत डालनी है, तो आपको सिर्फ दो मिनट के लिए चलना है। बेसिकली टू मिनट रूल का मेन मतलब ये है, आपको जो भी आदत डालना है उसको ईजी कर देना है, उसको इतना आसान कर देना है कि उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाए, जिससे हम लोग नई आदतों को इम्प्लीमेंट कर सकें। फिर जब आपका वो आदत डल जाएगा, आपकी वो आदत पड़ जाएगी, तब आपको उस आदत को दो मिनट से लेकर के तीन मिनट करना है, चार मिनट करना है, दस मिनट करना है, पंद्रह करना है, बीस करना है। आप धीरे धीरे उसको कर लोगे। बस एक बार आदत डलने की देरी होती है, एक बार आदत पड़ने की देरी होती है।
क्योंकि आदतें बहुत ज़्यादा पावरफुल होती हैं। एरिस्टोटल कहते हैं कि we are what we repeatedly do, मतलब हम लोग वही हैं जो हम लोग रिपीटेडली करते हैं। और हम लोग रिपीटेडली क्या करते हैं? हम लोग रिपीटेडली रेगुलरली अपनी आदतों को दोहराते हैं और हमारी आदतों से ही हमारा बिहेवियर बनता है, हमारी आइडेंटिटी बनती है। और साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग तो ये भी कहा जाता है कि हम लोग दिन में जितने भी एक्टिविटीज़ करते हैं उनमें से 95% एक्टिविटीज़ हमारी आदतों का ही आउटकम होता है और हमारी आदतों का ही फल होता है। हम लोग आदतों के प्राणी हैं और हम लोग हमेशा जो भी करते हैं वो अपनी आदत अनुसार करते हैं। तो क्यों ना अपने अंदर अच्छे आदत डाला जाए इस टू मिनट की, इस टू मिनट रूल की मदद से। मैं तो उसको फॉलो करता हूँ, क्या आप करते हो? और आप कब से इसको फॉलो कर रहे हो? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वेल देन, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। This is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.